JANHIT AWAZ में आपका स्वागत है। मैं हूं इफ्तिखार अहमद। काम नहीं आई मनोज मुंतशिर और ओम राउत की चालबाजियां। इनका इरादा था कि सत्ता का आशीर्वाद लेकर नफरती सोच के साथ बनाई गई अपनी फिल्म को हिट करवा लेंगे, लेकिन दर्शकों के विरोध ने इनके इरादों पर पानी फेर दिया। इनके पैरों के नीचे से ज़मीन खिसकती हुई नजर आ रही है। जी हां दोस्तों, आज बात करेंगे फिल्म ADIPURUSH की, जिसकी हर तरफ खूब चर्चा है। प्रभास, कृति सेनन और सैफ अली खान स्टारर फिल्म ADIPURUSH पिछले हफ्ते 16 जून को रिलीज हुई थी। ADIPURUSH की बॉक्स ऑफिस पर शुरुआत काफ़ी अच्छी हुई थी। पहले तीन दिन फिल्म ने ताबड़तोड़ कमाई की, लेकिन चौथे और पांचवें दिन खस्ता हाल रही। ADIPURUSH ने पांचवें दिन यानी मंगलवार को सिर्फ 10 करोड़ के आसपास की कमाई कर पाई। पहले दिन तो छियासी करोड़ के आसपास, दूसरे दिन पैंसठ करोड़, तीसरे दिन 70 करोड़ के आसपास और चौथे दिन सिर्फ 18 करोड़ की कमाई कर पाई। आपको बताते चलें कि ADIPURUSH को ओम राउत ने डायरेक्ट किया है और डायलॉग मनोज मुंतशिर ने लिखे हैं। जनता और समीक्षकों को फिल्म पसंद नहीं आ रही है, इसलिए सोशल मीडिया पर लोग ADIPURUSH के खिलाफ जमकर अपनी भड़ास निकाल रहे हैं और फिल्म के डायरेक्टर ओम राउत को और Manoj Muntashir Shukla को खूब ट्रोल कर रहे हैं। फिल्म मेकर्स पर लोगों की धार्मिक आस्था से खिलवाड़ करने का आरोप लग रहा है। कहा जा रहा है कि ADIPURUSH में रामायण की कहानी को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया है। दर्शकों का कहना है कि फिल्म के कुछ डायलॉग तो बेहद भद्दे हैं और फिल्म का ट्रीटमेंट और वीएफएक्स भी बहुत निचले स्तर का है। पता नहीं इन लोगों ने फिल्म के 600 करोड़ के बजट को कहां खर्च किया। मेकर्स के दावे हुए फेल। रिलीज से पहले ADIPURUSH काफ़ी चर्चा में रही। कहा जा रहा था कि फिल्म का बजट लगभग 600 करोड़ के आसपास का है। ऐसे में यह फिल्म बॉलीवुड के लिए कमाई के मामले में इतिहास बना सकती है, लेकिन रिलीज के पांचवें दिन तक यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर धड़ाम हो गई। विवाद बढ़ने पर राइटर मनोज मुंतशिर ने कुछ डायलॉग बदलने की बात कही थी, लेकिन बॉक्स ऑफिस पर फिल्म पिटती हुई नजर आ रही है। ऐसे में यह फिल्म के निर्माताओं के लिए एक बड़ा झटका माना जा रहा है, जिसकी उन्होंने उम्मीद भी नहीं की थी। फिल्म ADIPURUSH के कुछ संवाद जिन पर जमकर विवाद हो रहा है, जैसे कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, जलेगी भी तेरे बाप की। दूसरा है, तेरी बुआ का बगीचा है क्या जो हवा खाने चला आया। जो हमारी बहनों को हाथ लगाएंगे उनकी हम लंका लगा देंगे। आप अपने काल के लिए कालीन बिछा रहे हैं। मेरे एक सपोले ने तुम्हारे शेषनाग को लंबा कर दिया। तो ये कुछ ऐसे संवाद है जिन पर, जिनको लेकर काफ़ी विवाद हो रहा है। ADIPURUSH को अपने डायलॉग्स और किरदारों की वजह से लगातार विरोध का सामना करना पड़ रहा है। हिंदू संगठनों ने फिल्म ADIPURUSH को बैन करने की भी मांग की है। मनोज मुंतशिर के बदलते बयानों से भी लोग नाराज़ दिख रहे हैं। देश के कई शहरों में फिल्म के खिलाफ विरोध प्रदर्शन भी हो रहे हैं। फिल्म के डायरेक्टर और लेखक के पुतले भी जलाए गए हैं। मामला इतने पर भी नहीं थमा, कई थानों में FIR भी करवाई गई है। इसके चलते मनोज मुंतशिर को मुंबई पुलिस से सुरक्षा तक मांगनी पड़ी।
नेपाल में भी यह फिल्म विवादों में घिर गई है, क्योंकि फिल्म में सीता को भारत की बेटी बताया गया है। इस पर नेपाल फिल्म बोर्ड ने आपत्ति जताई, इसलिए अब वहां पर ADIPURUsh को बैन कर दिया गया है। यह सब देखते हुए फिल्म बनाने वाली कंपनी टी सीरीज ने काठमांडू के मेयर को चिट्ठी लिखकर माफ़ी भी मांगी है। फिल्म समीक्षक तरण आदर्श ने बताया कि नेगेटिव कैंपेनिंग के चलते फिल्म की कमाई गिरती जा रही है। ऐसे में कहा जा सकता है कि मनोज मुंतशिर और ओम राउत की ADIPURUsh को ब्लॉकबस्टर कराने की चालबाजियां काम नहीं आई। लोगों ने एडवांस बुकिंग के टिकट भी कैंसिल करा दिए हैं। बाकी फिल्म ADIPURUsh Manoj Muntashir Shukla और ओम राउत को लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए JANHIT AWAZ.